तो अगर वो इतना काम यहाँ कर लेते तो उनको इतनी शिकायतों को झेलना नहीं पड़ता। जितना आंकड़ा 11 महीने में जो है इसमें माइग्रेट करने में हुआ वो केवल एक महीने में कर दिया गया। आप 10 बार जो है अपना Life Certificate सबमिट कर लीजिए, लेकिन होना कुछ नहीं है। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको 2016 से पहले के आए हुए जो डिफेंस पेंशनर या सिविल डिफेंस पेंशनर्स के रिटायरी हैं और उनका pension data sparsh pension portal पर माइग्रेट हो चुका है, उनको पेंशन आईडी भी मिल चुकी है, लेकिन अभी तक user Id, password और स्पर्श का PPO नंबर नहीं मिला है। तो वो क्यों अभी तक नहीं मिला है, क्यों इसमें देरी हो रही है और ये कब तक आएगा। दूसरा, Life Certificate से संबंधित कई सवाल आ रहे हैं मेरे कमेंट्स में, उनको भी आज के इस वीडियो में मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों मैं आपको यह बता दूं कि जो पोस्ट 2016 यानी कि 2016 के बाद जो रिटायरी आए थे, तो जब उनका जो है स्पर्श में माइग्रेशन की बैंक से सूचना आती थी तो उसके तकरीबन जो है 4-5 दिन के बाद या 2 हफ्ते के अंदर जो है उनका स्पर्श का PPO नंबर आ जाता था, उनकी user Id password आ जाती थी। लेकिन जो अभी 2016 से पहले के रिटायरी आए हैं और उनको जो है बैंक से मैसेज आ चुका है कि उनका जो है माइग्रेशन स्पर्श में हो चुका है, लेकिन उनको अभी तक जो है लॉगिन password नहीं मिला है, स्पर्श का PPO नंबर नहीं मिला है, जबकि उनका माइग्रेशन हुए 20 दिन से भी ऊपर हो चुके हैं। तो दोस्तों मैंने इसका विश्लेषण किया और दो प्रमुख कारण जो है मुझे इसमें नजर आए, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। अब आपको बताता हूं मैं पहला कारण। दोस्तों आपको पता होना चाहिए, जब किसी पेंशनर्स का डेटा बैंक सीपीपीसी डीपीडीओ से माइग्रेट करके sparsh pension portal पर डाला जाता है तो वहां पे सबसे पहले जो है उनकी पूरी डेटा एंट्री होती है। तो डेटा एंट्री किसमें होती है? sparsh pension portal पर। वहां पर क्या होता है कि आपकी सर्विस डिटेल पूरी जो है पोर्टल के ऊपर अपडेट की जाएगी, आपकी पर्सनल पार्टिकुलर, पर्सनल डिटेल जिसमें आपके आधार नंबर हो गए, पैन नंबर हो गया, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, आपका एड्रेस, आपकी फैमिली डिटेल, आपके जो जितने भी फैमिली में मेंबर्स होंगे उनकी डिटेल जो है पोर्टल के ऊपर भरी जाती है, उनकी भी जो है जो पर्सनल डिटेल है उसमें भरी जाती हैं, आपकी बैंक डिटेल इसमें भरी जाती है। और जब ये सारी कार्रवाइयाँ पूरी हो जाती हैं तो आपका लॉगिन आईडी तैयार किया जाता है, स्पर्श का PPO नंबर तैयार किया जाता है और आपको भेज दिया जाता है। अब दोस्तों पहले क्या हुआ था, sparsh pension portal पर जब 2016 के बाद वालों का माइग्रेशन हुआ था तो उस समय कई लोगों के उसमें आधार नंबर अपडेट नहीं थे, पैन नंबर अपडेट नहीं थे, फैमिली डिटेल अपडेट नहीं थी, तो कई सी कमियां थी। इसका मतलब जो है उस समय डेटा एंट्री सही तरीके से नहीं हुई थी और उसका जो है परिणाम क्या हुआ कि जब लोगों ने डिजिटल Life Certificate अपने दिए स्पर्श में, जब उनका आधार नंबर ही वहाँ पर जो है अपडेट नहीं था तो उनका डिजिटल Life Certificate स्पर्श को सबमिट नहीं हो पाया। उन्होंने तीन तीन चार चार बार अपने Life Certificate दिए, लेकिन जो है उनका Life Certificate अपडेट नहीं हो पाया और उन्हें खासा परेशानी उठानी पड़ी। दूसरा, पैन नंबर अपडेट ना होने के कारण जो डिफेंस पेंशनर्स का इनकम इनकम टैक्स के दायरे में आता था तो उनका जो है वहाँ से टीडीएस काट लिया गया और टीडीएस भी 10% नहीं बल्कि ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट काट दिया गया, क्योंकि जो है पैन नंबर जहाँ पर अपडेट नहीं होता है तो वहाँ पर जो है 10 की जगह 20% तक टीडीएस काटा जा सकता है। अब इन चीज़ों से क्या हुआ दोस्तों कि शिकायतें बढ़ गई, ग्रीवांस बढ़ गई। लगातार स्पर्श पीसीडीए में जो है हेल्पलाइन में लगातार कॉल हो रही थी, लोग लगातार ग्रीवांस डाल रहे थे कि हमारी ये दिक्कत। तो अगर वो इतना काम यहाँ कर लेते तो उनको इतनी शिकायतों को झेलना नहीं पड़ता। हमने भी इन समस्याओं को अपने चैनल के माध्यम से उठाया, यूनियनों ने भी जो है शिकायतों को डिफेंस मिनिस्ट्री में भेजा, पीएमओ पीएमओ को भेजा, पीसीडीए इलाहाबाद में भेजा। हालांकि उसके बाद पीसीडीए इलाहाबाद ने sparsh पोर्टल पर काफ़ी सुधार भी किए हैं और मुझे लगता है कि 2016 के बाद वालों की जो ये समस्या मैंने आपको बताई है, इनको देखते हुए अब जो है जो 2016 से पहले के रिटायरी आए हैं उनका डेटा एंट्री पूरी तरीके से कर रहे होंगे, आधार नंबर भी डाल रहे होंगे, पैन नंबर भी डाल रहे होंगे और सारी जो भी उनके पास डिटेलें हैं वो पूरी अपडेट करके ही आपको देंगे। तो दोस्तों पहला कारण तो मेरे विश्लेषण में यह निकल कर आया। दूसरा कारण मैं आपको बताता हूं दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि अभी तक तकरीबन जो है 11 लाख से ऊपर तक के जो है defence pensioner sparsh pension portal पर माइग्रेट हो चुके हैं। आई थिंक 2021 सितंबर से जो है इसमें माइग्रेशन शुरू हुआ था और जुलाई 2022 तक यानी कि तकरीबन तकरीबन 11 महीने में इसमें जो है साढ़े पाँच लाख से ऊपर जो है डिफेंस पेंशनर्स माइग्रेट हो चुके थे। लेकिन केवल एक महीने में, अगस्त के महीने में इसमें पाँच लाख तिरसठ हज़ार के करीबन जो है डिफेंस पेंशनर्स को माइग्रेट किया गया। जितना आंकड़ा 11 महीने में जो है इसमें माइग्रेट करने में हुआ वो केवल एक महीने में कर दिया गया। तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि पीसीडीए के sparsh सेल में कितना ज़्यादा लोड होगा, कितना बर्डन होगा। उन्होंने इतनी बड़ी ज़्यादा संख्या में लोगों का डेटा एंट्री वहाँ पर करना है। और इसी में एक चीज़ और मैटर करती है, वह होती है स्टाफ और दूसरा जो है इंफ्रास्ट्रक्चर, कि वहाँ का स्टाफ कितना है, सफिशिएंट है या नहीं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया गया है वो काम करने के लिए सफिशिएंट है या नहीं है। अब बात करता हूँ मैं Life Certificate के बारे में। मुझे कुछ कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमें जो है पेंशन आईडी एमआईजीएस वाली मिल चुकी है और क्या अब हम अपना Life Certificate सबमिट कर सकते हैं। किसी ने यहाँ तक लिखा कि जो है मैंने पुराने PPO नंबर से ही अपना Life Certificate सबमिट कर दिया। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप 10 बार जो है अपना Life Certificate सबमिट कर लीजिए, लेकिन होना कुछ नहीं है। आप पुराने PPO नंबर से अपना Life Certificate दे करके आ रहे हो, आपने वहाँ पर पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी चेंज नहीं करवाई है, पेंशन सैंक्शनिंग अथॉरिटी आपने उसमें वहाँ पर चेंज नहीं करवाई है, अपना नया PPO नंबर जो कि आपको मिला ही नहीं है, sparsh का PPO नंबर आपने डाला नहीं है, पुराने ही PPO नंबर से डाल दिया है। तो आपको पता है कि आपका Life Certificate कहाँ के लिए गया, सीपीपीसी के लिए गया, वो आपका बैंक के लिए चला गया, जहाँ पर कि आपका पेंशन का खाता अब रहा ही नहीं है, तो वो क्या फिर इस चीज़ को अपडेट करेंगे। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि sparsh में डिजिटल Life Certificate सबमिट करने के लिए ज़रूरी है आपका sparsh का PPO नंबर, और जब आप वहां पर जाते हो तो आपको पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी भी अब बदली करवानी पड़ेगी, सीपीपीसी की जगह जो है अब sparsh पीसीडीए करवाना पड़ेगा, पेंशन सैंक्शनिंग अथॉरिटी उसमें चेंज करवानी पड़ेगी, और जहां पर पुराना PPO नंबर पहले आप डालते थे वहां पर नया sparsh का PPO नंबर डालना पड़ेगा। उसके बाद जब आप डीएलसी सबमिट करोगे तब जाके आपका sparsh पीसीडीए में Life Certificate सबमिट होगा और आपकी पेंशन जो है बिना रुकावट के लगातार आती रहेगी। तो दोस्तों यह मेरा एक विश्लेषण था कि user Id और password लेट क्यों हो रहे हैं। दोस्तों वैसे तो उम्मीद है कि इसी महीने आप सभी के sparsh के user Id, password और sparsh का PPO नंबर आ जाए, लेकिन अगर ज़्यादा लेट होती भी है तो जहां तक मेरा अंदाज़ा है यह नवंबर शुरू होने से पहले पहले सबके आ जाने चाहिए, क्योंकि अगर नहीं आएंगे तो जो है पीसीडीए sparsh को भी खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि 31 नवंबर 2022 जो है उनकी Life Certificate की लास्ट डेट है। तो पेंशनर्स को भी जो है समय लगेगा, एक महीना दो महीना अपना Life Certificate सबमिट करने में।
दोस्तों, आज की वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि अन्य डिफेंस पेंशनर्स को भी इसका फायदा मिले, जानकारी मिले, तो उन्हें जो है आप इसे शेयर कर सकते हैं। और आप अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन का घंटा दबा सकते हैं ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जल्द मिलूंगा नई वीडियो के साथ में। जय हिंद, वंदे मातरम।